आज हम लोग Causative verb का पार्ट टू पढ़ेंगे। पार्ट वन, पार्ट टू पढ़ने से पहले हम एक बार पार्ट वन का थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि कॉजेटिव वर्ब्स क्या होती हैं। जब डूअर यानी सब्जेक्ट खुद काम ना करके किसी और से काम करवाता है। कैसे? मैंने उससे खाना बनवाया, यानी मैंने खुद खाना नहीं बनाया, मैंने उससे खाना बनवाया। माँ ने मुझसे कपड़े धुलवाए, माँ ने खुद कपड़े नहीं धोए बल्कि मुझसे धुलवाए। इंग्लिश में बनाने के लिए वर्ब है, धुलवाने के लिए वर्ब है, चलाने के लिए, लेकिन बनवाना, धुलवाना, चलवाना, इन सब के लिए कोई वर्ब नहीं है। तो यदि इस तरह के सेंटेंस हैं जब जो डूअर है, सब्जेक्ट है, खुद काम ना करके किसी और से काम करवाता है, तो हम किस वर्ब का यूज़ करते हैं? तब हम Causative verb का यूज़ करते हैं। Causative verb वो वर्ब होती हैं जिसमें कि सब्जेक्ट स्वयं काम ना करके किसी और से करवाता है। ये हमने जब पार्ट वन पढ़ा था तो एक Causative verb हमने इसमें पढ़ी थी लेट। लेट का यूज़ कब करते हैं? जब सब्जेक्ट किसी और को काम करने की अनुमति देता है, उसको परमिट करता है, अलाउ करता है या परमिट करता है। वो खुद काम नहीं करेगा लेकिन दूसरे को करवाने के लिए उसको परमिट करते करेगा। सपोज ये सेंटेंस होता, मैंने उससे खाना बनवाया, यदि मैंने उसको खाना बनाने की परमिशन दी, मैंने उसको अलाउ किया, तब हम क्या करेंगे? लेट वर्ब का यूज़ करेंगे। माँ ने मुझसे कपड़े धुलवाए, माँ ने मुझे कपड़े धोने को परमिट किया, अलाउ किया। यदि सेंस ये है स्पीकर का, कहने वाले का, तब हम Causative verb लेट का यूज़ करेंगे। कैसे करेंगे ये हम पार्ट वन में बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। तो आप लोग इन Causative verb को बहुत अच्छे से पढ़िए, क्योंकि जैसे ही ये पूरा Causative verb आप पढ़ लेंगे तो आपको लगेगा कि आपने इंग्लिश में बहुत सारा पढ़ लिया है, जान लिया है, समझ लिया है, और अब आप इंग्लिश बोलने में भी काफ़ी आपको ये सब हेल्पफुल रहेगा। तो आज जो हम दूसरी Causative verb है जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लेट की तरह ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही यूज़फुल है स्पोकन लेवल पर भी और राइटिंग के लिए भी, अपनी राइटिंग स्किल्स को भी बढ़ाने के लिए गेट का यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट और यूज़फुल है और इंटरेस्टिंग भी है। तो गेट एक मेन वर्ब है, जैसे और मेन वर्ब की फॉर्म्स होती हैं, गेट की भी फॉर्म होती है। गेट we one में गेट होता है, Got V two, got V three यानी पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म भी गॉट होती है। इसके बाद में जो फोर्थ फॉर्म होती है गेटिंग, डबल टी हो जाता है। और फिफ्थ फॉर्म जो कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज होती है वहाँ पर गेट में एस लग जाता है। कब लगता है? जबकि सब्जेक्ट यानी जो डूअर है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर हो। कहीं कहीं पर आप गेट की जगह गॉट, ये गॉट की जगह गॉटन भी लिखा देखते होंगे। ये गॉटन अमेरिकन इंग्लिश में वी थ्री है। हम लोग ब्रिटिश इंग्लिश के रूल्स को फॉलो करते हैं तो हमें गॉट का ही यूज़ राइटिंग में करना है। बोलने में आप कर सकते हैं, वो इनफॉर्मल है, जहाँ पर आप कोई भी अमेरिकन इंग्लिश को भी फॉलो कर सकते हैं और ब्रिटिश इंग्लिश को भी फॉलो कर सकते हैं। अब गेट का यूज़ हम कब करें? तो गेट का यूज़ कब करना है हमको? Causative verb में। जब हम किसी को, हम यानी जो डूअर है, करता है, सब्जेक्ट है, वो किसी को कोई काम करने के लिए उसे करवाए तो सही, लेकिन उसको कन्विंस करके करवाए, उसको राजी करके करवाए, वो खुद ना काम करे पर दूसरे को कन्विंस कर ले कि भाई अब तुम्हें ये काम करना है। जैसे मैंने उससे खाना बनवाया, यानी मैंने उसको खाना बनाने के लिए कन्विंस किया। यदि बोलने वाले का मीनिंग ये है तो वो किसका यूज़ करेगा? गेट का, काम को करवाने के लिए। परसुएट करना, मनाना कि भाई कर दे कर दे, ऐसा करके जैसा हम लोग मनाते हैं। तो मैंने उससे खाना बनवाया, अब वो बनाना तो नहीं चाहता था या चाहती थी, लेकिन मैंने उसको परसुएट किया, बड़ा मनाया उसको, उसकी तारीफ़ की और व्हाटएवर जो भी हो। तो जब किसी को कन्विंस करके काम करवाया जाए या किसी को परसुएट करके उसको मना करके या एनकरेज करके भी, मतलब वही है कि किसी को कि भाई तुम ये काम बहुत अच्छा करते हो, खाना बहुत अच्छा बनाते हो, तुम्हारी सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा है, इस तरह से उसको एनकरेज करके जो सब्जेक्ट है, डूअर है, वो खुद काम ना करे और उससे करवाए, तब क्या होगा? हम Causative verb गेट का यूज़ करेंगे। चौथा है पेड काम करवाने के लिए। जब जो डूअर है वो कोई काम करवाने के लिए पैसा पे करे, जैसे कि मैंने बाल कटवाए, अब बाल कटवाए तो क्या हुआ, किसी से कटवाए, लेकिन उसके लिए क्या किया, पेमेंट करना पड़ा। तो ऐसे पेड काम के लिए जो आपने किसी से या डूअर ने या सब्जेक्ट ने करवाया, तो वहाँ पर हम get Causative verb का यूज़ करेंगे। तो एक बार झटपट से रिवीजन कर लेते हैं कि गेट का जो पांचों फॉर्म है, get, got, got, getting, gets. और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप गेट का यूज़ कब करेंगे, आप या जो सब्जेक्ट है या डूअर है, जब वो किसी से काम तो करवाए लेकिन उसको कन्विंस करके, उसको परसुएट करके, उसको एनकरेज करके या फिर पेड यानी पैसा देकर उससे काम करवाए, तब हम Causative verb गेट का यूज़ करेंगे। अब हम इसके आगे देखेंगे कि किस तरह से get Causative verb का सेंटेंसेस में यूज़ होता है। जब तक आप इसको पूरा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, आप इसको नोट कर लें, इसको किस तरीके से यूज़, कब यूज़ करना है ये इंपॉर्टेंट है। get Causative verb का यूज़ कब होना है, और ये स्पीकर को पता है, ये सब्जेक्ट जो करता है, डूअर है, उसको पता है कि वो परमिट कर रहा है, अलाउ कर रहा है, या फिर कन्विंस, परसुएट या एनकरेज करके, या इस काम के लिए वो पेड का जो काम करवा रहा है। तो डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन कि डूअर है वो किस तरह से काम करवा रहा है, उस तरीके से Causative verb का यूज़ होगा। तो आप इसको नोट करें, फिर इसके आगे हम लोग गेट का एज ए Causative verb कैसे यूज़ होता है, उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे होता है सेंटेंसेस में, उनको देखेंगे। तो आप जल्दी से इसको नोट कीजिए। तो हम ये जान चुके हैं कि यदि हमें काम, हमें यानी सब्जेक्ट को, डूअर को करवाना है, अब करवाना किस तरीके से है, यदि उसको कन्विंस करके करवाना है या उसको मना मना के करवाना है या फिर उसको एनकरेज करके करवाना है, ये डिपेंड्स ऑन द स्पीकर. लेकिन ये चारों तरीके यदि अपनाए जाते हैं स्पीकर यानी डूअर के द्वारा, सब्जेक्ट के द्वारा, स्पीकर यानी जब बोलने में और लिखने में जब सब्जेक्ट हो या डूअर हो, तब हम get Causative verb का यूज़ करेंगे। अब गेट का यूज़ दो तरीके से होता है। जो कॉजेट, सारी Causative verb passive में काम नहीं करती हैं, कुछ ही वर्ब हैं जो कि पैसिव में भी कॉजेटिव का काम करती हैं। तो गेट को active causative and passive causative. Active voice यदि आपने पढ़ा हो तो एक्टिव में क्या होता है, जो सब्जेक्ट या डूअर इज इम्पॉर्टेंट, काम कौन करवा रहा है, क्योंकि हम Causative verb पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर काम कर नहीं रहा है, काम कौन करवा रहा है इज इम्पॉर्टेंट, और काम करवाने वाला कौन कहलाता है, सब्जेक्ट कहलाता है या डूअर कहलाता है, और यदि वो बोल रहा है तो स्पीकर कहलाता है। तो एक्टिव कॉजेटिव में if doer is important, subject is important, तो हम उसको एक्टिव कॉजेटिव में उस सेंटेंस को बोलेंगे या लिखेंगे। और यदि वर्क इज इम्पॉर्टेंट, कि कौन सा काम करवाया जा रहा है, कौन करवा रहा है इज नॉट इम्पॉर्टेंट, बल्कि वो कौन सा काम करवा रहा है, क्या करवा रहा है, ये इम्पॉर्टेंट है, तो यहाँ पर पैसिव कॉजेटिव में गेट का यूज़ किया जाएगा। अब जो इम्पॉर्टेंट है ये हमने सीख लिया कि गेट का यूज़ कॉजेटिव के रूप में हम कब करेंगे। इसके बाद में मान लीजिए ये सेंटेंस है, मैं उससे खाना बनवाता हूँ।
मैं उससे खाना बनवाता हूँ और मैं ये भी बता रही हूँ या बता रहा हूँ कि मैंने वो एक, ही वॉज नॉट इंटरेस्टेड, उसका कोई मन नहीं था, वो तो मैंने उसको कन्विंस करके, परसुएट करके, मना मना के उसको कुछ एनकरेज करके उससे खाना बनवाया। मतलब काम करवाने का ये है। तब हम क्या करेंगे, get Causative verb का यूज़ करेंगे। लेट का यूज़ कब करते, जब सामने वाले को जिससे काम करवा रहे हैं उसको परमिट किया गया है कि उसने मुझे खाना बनाने की परमिशन दी, अलाउ किया, तब हम लेट Causative verb का यूज़ करेंगे। और यदि हमको कन्विंस करवा के, परसुएट करा के, उसको एनकरेज करवा के काम करवाना पड़ रहा है, देन हम क्या करेंगे, गेट कॉजेटिव का यूज़ करेंगे। अब हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और आपको ये, ये सब स्ट्रक्चर्स को आपको लिखना है और इन पर बहुत सारे सेंटेंस रोज बनाते जाना है ताकि आपको इस पर बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाए। सबसे पहले सब्जेक्ट, जो डूअर है, जो करता है, देन गेट। गेट यहाँ पर हमारी Causative verb है, क्योंकि ये वर्ब है तो ये टेंस के अनुसार यही वर्ब बदलेगी। एक वर्ब यहाँ पर भी है, ये वर्ब नहीं बदलेगी, जो भी टेंस के अनुसार चेंजेस होंगे वो यहीं पर होंगे। इसके बाद में ऑब्जेक्ट, जो कि एक पर्सन होगा क्योंकि हम किसी से काम करवा रहे हैं, और उसका भी यदि वो प्रोनाउन है तो उसका ऑब्जेक्टिव केस लिखा जाएगा, क्योंकि वर्ब के बाद में ऑब्जेक्ट आता है। यदि प्रोनाउन है तो उसका ऑब्जेक्टिव केस, आई है तो मी लिखेंगे, वी है तो अस लिखेंगे, यू का यू ही रहता है, ही का हिम, शी का हर, इट का इट। इस तरह से आपको दे है तो देम, इनके ऑब्जेक्टिव केसेस को याद कर लेना है। पिछले जो लेट कॉजेटिव में भी मैंने आपको बताया था कि जब मैंने नाउन आपको पढ़ाया तो ये केसेस बहुत ही अच्छे से और काफ़ी डिटेल पढ़ाए थे। यदि आप इन केसेस को कि कितने के जो केस होते हैं प्रोनाउन के और किस तरीके से वो चेंज होते हैं, तो आप नाउन की प्लेलिस्ट में जाएं और उसको भी पढ़ें ताकि आपको ये जो केस है उनको भी वो आपको क्लियर हो सकें। तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस आएगा। इसके बाद में टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये बेस फॉर्म आएगी यहाँ पर, जबकि लेट में नहीं होता था। तो हमेशा हर Causative verb में जो ये वर्ब है ये टू के साथ में नहीं आएगी। ये हमको ध्यान रखना है कि एक Causative verb लेके बस उसको हटाते जाएं और बाकी स्ट्रक्चर वैसा रहे, तो ऐसा नहीं रहेगा। तो यहाँ पर हो गया ये base form of the verb और अदर वर्ड्स। अब अदर वर्ड्स कुछ भी हो सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं अदर वर्ड्स, और अदर वर्ड्स कभी वो कुछ एडवर्ब हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, इसलिए इनको यहाँ पर अदर वर्ड्स लिखा गया है। अब देखिए एक सेंटेंस, मैं उससे खाना बनवाता हूँ। सबसे पहले तो ये क्लियर हो जाए कि हम उसको ये काम कन्विंस करके करवा रहे हैं, परसुएट करके करवा रहे हैं, एनकरेज करके करवा रहे हैं। तो आई बनवाता हूँ, ता, ता हूँ किस में आता है? ये आता है सिंपल प्रेजेंट में। जैसे ही हमने देखा कि ता हूँ सिंपल प्रेजेंट है, आई, आई के बाद में गेट, एस नहीं लगेगा क्योंकि फर्स्ट पर्सन है। हिम, जो प्रोनाउन कौन सा है, उससे हिम, टू कुक फूड, यहाँ पर वर्ब जो कुक की बेस फॉर्म भी कुक ही है, तो टू कुक फूड, इसका मतलब क्या हुआ, मैं, मैं क्या करता हूँ, उससे खाना बनवाता हूँ, यानी जो मैं हूँ वो खुद नहीं बनाता खाना, बल्कि वो क्या करता है, उससे बनवाता है। और कैसे बनवाता है, वो बनाना नहीं चाहता, उसको कन्विंस करके, उसको परसुएट करके, उसको एनकरेज करके वो काम करवाता है। तो ये इसका स्ट्रक्चर है। अब हम आगे बहुत सारे सेंटेंसेस को पढ़ेंगे और किस तरीके से उनमें get Causative verb का यूज़ होता है उसको देखेंगे, उसको समझेंगे और आपको उसको लिखना भी है, याद भी करना है और प्रैक्टिस भी करना है। तो जल्दी से ये नोट कर लीजिए ताकि हम आगे get Causative verb का Active Causative में और Passive Causative में यूज़ करना सीखें। Just note down this. हम लोगों ने स्ट्रक्चर समझ लिया, अब हम कुछ सेंटेंस पर प्रैक्टिस करते हैं। वह मुझसे अपना काम करवाती है। अब वह मुझसे अपना काम करवाती है, यदि हम गेट कॉजेटिव पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि वह मुझको कन्विंस करके, राजी करके, मना करके, एनकरेज करके अपना काम करवाती है या करवा रही है या करवाएगी, जो भी टेंस है। तो क्योंकि हम get Causative पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो कैसे काम करवा रहा है, एनकरेज करके, परसुएट करके या फिर कन्विंस करके काम करवा रहा है। She gets मी, क्योंकि ती है, ती है किस में आता है, सिंपल प्रेजेंट में, तो गेट में लग जाएगा S. She gets me to do her work. Do के पहले टू आएगा। सारी कॉजेटिव वर्ब में आपने देखा लेट में टू नहीं आता लेकिन गेट में आता है, तो हमको उसके स्ट्रक्चर को ध्यान में रखना है। देखिए आप कॉजेटिव वर्ब के यूज़ को सीखकर बोल भी सकते हैं, ये हमने लेट वर्ब में देखा। और जो कंपटीशन एग्जाम्स रहते हैं उनमें वर्ब की एरर की करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब वो कैसे फिलअप करनी है ये भी सीख सकते हैं और ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा। तो टू do हर वर्क, एक और सेंटेंस, यदि इसको हम नेगेटिव बनाएं तो क्या होगा, डज नॉट आ जाएगा। इंट्रोगेटिव होगा तो डज पहले आ जाएगा। टेंस आपने, टेंस भी मैंने आपको बहुत डिटेल में पढ़ाए हैं टेंस को, और यदि आप टेंस को पढ़ना चाहते हैं, वैसे तो पढ़ना चाहिए टेंस को, क्योंकि टेंस ही, यदि टेंस के कॉन्सेप्ट, वर्ब के कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गए तो कम से कम जो, अ, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो एरर आती हैं मोस्टली वो वर्ब से संबंधित आती हैं, और वर्ब कहाँ पर होती है, टेंस में होती है। तो काफ़ी सारा जो आपका, आ, जो बातें हैं, जहाँ पर की जो पॉइंट्स हैं, जहाँ पर की गलतियाँ होती हैं, उन गलतियों को हम सुधारने में सफल हो पाएंगे, यानी वो गलतियाँ हमसे नहीं होंगी। यदि एरर डिटेक्शन आता है तो हमको समझ आ जाएगा कि यहाँ पर ये क्यों, क्या गलत लिखा हुआ है। तो आप यदि टेंस भी पढ़ना चाहते हैं तो टेंस भी आप, आ, मेरी, आ, टेंस की प्लेलिस्ट में जाएं और वहाँ पर टेंस को पढ़ें ताकि आपकी टेंस पर और वर्ब पर अच्छी कमांड हो सके। नेक्स्ट सेंटेंस, माँ ने मुझसे कपड़े धुलवाए। इसका मतलब ये है कि मैं कपड़े धोना नहीं चाहती थी, माँ ने मुझको कन्विंस करके, माँ ने मुझको राजी करके, माँ ने मुझको एनकरेज करके मुझसे कपड़े धुलवाए। ये मीनिंग है यदि हम यहाँ पर गेट का यूज़ कर रहे हैं। मदर धुलवाए, ए यानी आ ई ए, simple past. Mother got me to wash clothes. अब गॉट सिंपल पास्ट, माँ ने खुद नहीं किया, माँ ने मुझसे करवाया। करवाया कैसे? कन्विंस करके। तो कौन सी वर्ब यूज की? गॉट। एक और था क्लोथ्स, ये मैंने पिछली वीडियो क्लास में भी बताया था कि जो स्टिच्ड कपड़े जब होते हैं, सिले वाले कपड़े होते हैं, तो C L O T H E S clothes use किया जाता है। और जब अनस्टिच्ड कोई सीधा सीधा कपड़ा होता है तो वहाँ पर C L O T H S करके उसका प्लूरल बनाया जाता है। तो ये भी हमको समय समय पर जो भी इस तरह के वर्ड्स आते हैं उनको रिवीजन करते रहें ताकि हमसे गलतियाँ ना हों। अब यदि इसका नेगेटिव बनाना हो, सिंपल पास्ट है, mother did not get me. Interrogative बनाना हो, डिड मदर गेट मी। इस तरह से आप इसका इंट्रोगेटिव बना लेंगे। दीपा दिशा से कमरा साफ करवाती है।
जब हमने लेट वर्ब पढ़ी थी तो इसका मतलब ये था कि दीपा ने दिशा को कमरा साफ करने की अनुमति दी, परमिट किया, अलाउ किया। लेकिन मान लीजिए वो नहीं करना चाह रही है, कौन? दिशा। अब दीपा उसको मना करके, कन्विंस करके, मनाना यानी कन्विंस करना, परसुएट करके कि नहीं तुम अच्छी हो, तुम ऐसा कर दो, जैसा हम लोग करते हैं, एनकरेज करके उससे काम करवाती है। तब क्या होगा? तब Causative verb बदल जाएगी। और कौन सी Causative verb आएगी? तब आएगी Causative verb गेट आएगी वहां पर, ये गेट आएगी। कैसे? दीपा करवाती है, ती है, तो ती है का मतलब सिंपल प्रेजेंट, एस लग जाएगा, थर्ड पर्सन है। दीपा गेट्स दिशा, कोई भी नाम हो, नाउन हो, तो उसका ऑब्जेक्टिव केस तो वही होता है। दीपा गेट्स दिशा। अब क्या करवाती है? टू क्लीन, साफ करवाना, तो क्लीन के पहले टू आ गया। क्या साफ कराती है? The room. तो Deepa gets Disha to clean the room. अब यदि इसका आपको नेगेटिव बनाना हो तो डज नॉट आ जाएगा, इंट्रोगेटिव बनाना हो तो डज दीपा आ जाएगा। टेंस के अनुसार ये आपको मैं पढ़ा चुकी हूँ पहले कि किस तरह से हम इंट्रोगेटिव, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं। रिया टीना से अपना गृह कार्य लिखवाएगी, यानी रिया अपना होमवर्क खुद नहीं करेगी, वो किससे लिखवाएगी? टीना से लिखवाएगी। अब कोई किसी का होमवर्क क्यों लिखेगा? नेचुरल है कि वो उसको मना करके, यानी राजी करके, कन्विंस करके, उसको एनकरेज करके, भाई अपना काम यदि किसी से करवाना है तो क्या करना पड़ेगा? उसको कन्विंस करना पड़ेगा, एनकरेज करना पड़ेगा, परसुएट करना पड़ेगा। तो ऐसा करने के लिए हमको एक वर्ब लिखनी है, गेट। रिया विल गेट, क्योंकि वो करवाएगी। रिया विल गेट टीना, किससे करवाएगी वो रिया? टीना से। To do her, to write आएगा, यहाँ पे लिखवा रही है ना, to write, to write her homework, यानी रिया टीना से अपना होमवर्क लिखवाएगी। तो आपको समझ आया कि किस तरीके से हम, यदि हम यानी जो सब्जेक्ट है, डूअर है, वो किसी को कन्विंस करके कोई काम करवाना चाहता है, किसी को एनकरेज करके काम करवाना चाहता है, किसी को परसुएट करके कोई काम करवा रहा है या करवाएगा या करवाता है, तो हम कौन सी Causative verb यूज़ करेंगे? तब हम Causative verb यूज़ करेंगे गेट। तो इन सेंटेंसेस को भी आप लिख लें और इनके आप इंट्रोगेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव एंड नेगेटिव सब फॉर्म में इनको लिखें और इनको ट्रांसलेट करें ताकि आपको ये गेट का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। और अब हम पढ़ेंगे कि गेट को पैसिव कॉजेटिव में कैसे यूज़ किया जाता है। उसके पहले आप इसको नोट कर लीजिए। और आप पढ़ते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग पैसिव कॉजेटिव, यानी पैसिव्स में गेट का एज ए कॉजेटिव वर्ब कैसे यूज़ किया जाता है। अब हम पहले तो पैसिव को ही समझ लेते हैं कि पैसिव क्या होता है। जब जो डूअर है, करता है, वो इम्पॉर्टेंट नहीं होता, यानी कौन काम करवा रहा है ये इम्पॉर्टेंट नहीं है, इम्पॉर्टेंट ये है कि काम क्या हो रहा है। जब वर्क इज इम्पॉर्टेंट तो वो क्या कहलाएगा, पैसिव वॉइस कहलाएगी। अब यहाँ पर हम क्योंकि कॉजेटिव वर्ब पढ़ रहे हैं तो कॉजेटिव में पैसिव कॉजेटिव यानी जो काम हो रहा है उसको पैसिव, जो पैसिव में उसको यूज़ करना है उस वर्ब को, क्योंकि हम कॉजेटिव वर्ब गेट पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर सारी कॉजेटिव वर्ब का पैसिव नहीं होता है। एक गेट है और एक आगे हम एक और वर्ब कॉजेटिव वर्ब पढ़ेंगे तो उन्हीं का पैसिव कॉजेटिव होता है। अब पैसिव कॉजेटिव का सबसे पहले तो हम स्ट्रक्चर समझ लें। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर गेट। अकॉर्डिंग टू टेंस ये हम जान चुके हैं कि जो भी टेंस बदलेगा वो किसका बदलेगा, कॉजेटिव वर्ब का बदलेगा। इसके बाद में थिंग, अब यहाँ पे पर्सन नहीं, बहुत कभी-कभी पर्सन भी आ जाता है, वो हम जब प्रैक्टिस करेंगे या आप जब पढ़ेंगे इस तरीके से सेंटेंसेस को तो तब आपको पता चलेगा, लेकिन यहाँ पर थिंग ही ज़्यादा आता है। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, पूरे पैसिव में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो यहाँ पर भी वर्ब की थर्ड फॉर्म। बाय लगा के पर्सन यदि आवश्यक हो तो, नहीं तो अंडरस्टूड रहता है तो इसको हम छोड़ देंगे, आवश्यकता पड़ने पर उसको लिखेंगे या बोलेंगे। कैसे, मैंने अपने बाल कटवाए। अब पहली बात तो क्लियर हो गई कि मैंने नहीं काटे, मैंने कटवाए। और पैसिव कॉजेटिव में जो है ना गेट का यूज़ कब करते हैं, जब पेड किसी काम को करवाने के लिए कुछ पेमेंट किया जाता है, पैसिव कॉजेटिव। तो मैंने अपने बाल कटवाए, फ्री में तो कोई नहीं काटता, तो ये क्या हुआ, कटवाए, यानी किसी और से कटवाए। अब ये भी अंडरस्टूड है कि कौन काटता है। आई, ए आया यानी simple past, I got, get से क्या हो जाएगा, गॉट। क्या कटवाए, my hair, thing my hair. और कट की थर्ड फॉर्म तो कट ही रहती है। बाय लगा के हमको पर्सन लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये अंडरस्टूड है कि किसने काटे। उसने अपनी कार सुधरवाई, आ ई ए, सिंपल पास्ट। उसने ही, We to got, क्या सुधरवाई? His car, thing, repaired, verb की थर्ड फॉर्म, किससे? मैकेनिक से, अंडरस्टूड है, वो हमें लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। वह अपने घर में पेंट करवाता है, ता है, simple present, present indefinite. He, he के साथ में वर्ब में एस लगेगा या ई एस, यहाँ गेट है तो एस लग जाएगा। He gets his house painted, वह अपने घर में पेंट करवाता है। ये जो गेट्स लगा है, ये गेट लगा, ये क्या बतला रहा है कि वो खुद नहीं कर रहा है, वो करवाता है, ये पेड सर्विस है। तो he gets his house painted. I am getting my mobile repaired. अब I am getting, अब मैं करवा रहा हूँ, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है ना, माई मोबाइल रिपेयर्ड, मैं अपने मोबाइल की मरम्मत करवा रहा हूँ। तो ये हमने क्या देखा कि जब पैसिव, अ, कॉजिटिव में गेट का यूज़ होता है तो सेंटेंस पैटर्न क्या हो जाता है, या किस तरह के सेंटेंस हो जिनको कि हम पैसिव कॉजिटिव में लिखें या बोलें। ये सेंटेंसेस एग्जाम में बहुत आते हैं, आप लोग के जूनियर लेवल पे भी कौन सी फॉर्म, यहाँ पर कौन सी फॉर्म भरने को आएगी। जैसे ही आपने देखा गेट, गॉट, गेट्स है, तो आपको तुरंत ये सोच लेना चाहिए कि अब यहाँ पर ये तो पैसिव में get Causative है तो यहाँ पर वी थ्री आएगा। बहुत, आ, मतलब बोर्ड एग्जाम्स में तो एक ने एक सेंटेंस इस पर ज़रूर आता है, यहाँ पर वर्ब की करेक्ट फॉर्म भरने को। तो ये जो get Causative या कॉजिटिव वर्ब्स हैं, ये आपके लिए स्पोकन English में भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि यदि हम कुछ काम करते हैं तो English में बहुत सारी वर्ब्स हैं, लेकिन किसी से कोई काम करवाते हैं कोई वर्ब नहीं है, तो वहाँ पर हमको कॉजिटिव वर्ब का ही यूज़ करना पड़ेगा। अभी तक हमने दो कॉजिटिव वर्ब पढ़ी हैं। यदि हम किसी को कोई काम करने के लिए अलाउ करते हैं, परमिट करते हैं, तो हमें दूसरी वर्ब है लेट, उसका यूज़ करना है। यदि हम किसी को कोई काम करने के लिए एनकरेज करते हैं, कन्विंस करते हैं, परसुएट करते हैं, यानी उसको राजी कर लेते हैं, मना लेते हैं, कन्विंस कर लेते हैं, तब हम get Causative का एक्टिव वॉइस में यूज़ करेंगे। या फिर पैसे देकर काम करवाते हैं, then passive में get Causative का यूज़ करेंगे। तो जो ये कॉजिटिव वर्ब है ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको इस तरह के सेंटेंसेस में कब आपको टू का यूज़ करना है। मान लीजिए हम गेट का ही कोई सेंटेंस आ गया, अब एक्टिव में है तो देखिए वहाँ पर टू प्लस वर्ब आ जाता है, लेकिन पैसिव कॉजिटिव है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यदि हमको ये स्ट्रक्चर्स पता होंगे, ये रूल पता होंगे, तो हम वर्ब की करेक्ट फॉर्म को इजीली वहाँ पर या तो चूज़ कर सकते हैं यदि आपको चार वर्ब दी गई हैं, या फिर वहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। तो ये Causative verb आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके स्पोकन इंग्लिश के लेवल को भी इंक्रीज़ करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इनको पढ़ते रहिए, इन पर प्रैक्टिस करते रहिए, इनका यूज़ करते रहिए, ताकि आप धीरे-धीरे आपका आपके स्पोकन में और आपका जो राइटिंग है, इंग्लिश राइटिंग है, उसमें आपका कमांड बढ़ जाए। ऐसे ही और वीडियो आप लोग आते रहेंगे, उनको देखते रहिए, पढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद।